kagaj kalam dawat la लिख दूं दिल तेरे नाम करूं।
jumma chumma de de, jumma chumma de de जुम्मा।
दोस्तों, अभी आपने जो audio cassette से गानों की झलकियाँ सुनी, उसको सुनकर आपको पुराना नब्बे का दशक जरूर ही याद आ गया होगा। तो आज के वीडियो में भी हम उसी स्वर्णिम दशक की एक छोटी सी यात्रा करेंगे, जिससे आपकी पुरानी भूली बिसरी यादें जरूर ही ताज़ा हो जाएंगी। तो नमस्कार दोस्तों, Raja Babu Naisarai यूट्यूब चैनल की पुरानी भूली बिसरी यादों में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत welcome है। दोस्तों, audio cassette और कैसेट प्लेयर जब भी हम इसको देखते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा वो स्वर्णिम बचपन याद आ जाता है कि वाकई में वो ज़माना बहुत अच्छा था। और दोस्तों, ये हमारी सीरीज है जिसमें हम 1990 में आई वो टॉप 10 audio cassette आपको दिखा रहे हैं, उनका रिव्यू दे रहे हैं, उनके अननोन फैक्ट भी आपको दिखा रहे हैं जो कि सबसे ज़्यादा बिकी थी। और आज हमारी सीरीज का ये दोस्तों सातवां वीडियो है, इसमें हम आपको दिखाने वाले हैं अमिताभ बच्चन साहब की हम फिल्म के अननोन फैक्ट और audio cassette review. तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखना, बिल्कुल भी मिस मत कर देना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और आपके मोबाइल में ऐसे ही वीडियो यदि आपको प्रतिदिन चाहिए तो मेरे चैनल को Subscribe करके घंटी को ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए दोस्तों, एक गोता लगाते हैं हम नब्बे के दशक के समंदर में और निकाल के लाते हैं कुछ खुशियों भरे मोती और करते हैं इस वीडियो को शुरू। दोस्तों, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं कि मेरे पास हम फिल्म की लगभग पांच audio cassette आपको दिख रही होंगी और पांच ही audio cassette H M B company की हैं। और ये दोस्तों 1990 में आई सातवें पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette थी और इसकी 15 लाख audio cassette बिक गई थी। इससे पहले भी हमने छः वीडियो अपलोड किए हैं, यदि आपने नहीं देखे तो चैनल पर उपलब्ध हैं, आप ज़रूर देखना, जिससे आपकी purani yaadein ज़रूर ही ताज़ा हो जाएंगी। सारी कैसेट एच एम बी की हैं और इसमें बहुत ही प्यारे प्यारे गाने थे, बहुत ही प्यारा संगीत था और अमिताभ बच्चन की बहुत ही अच्छी भूमिका थी। कैसेट आप देख सकते हैं, मेरे पास लगभग पांच audio cassette हैं हम फिल्म की और इसके गाने भी आज की वीडियो में आपको थोड़े-थोड़े सुनाऊंगा, जिससे आपकी purani yaadein ताज़ा हो जाएंगी। सबसे पहले हम इस कैसेट को देख लेते हैं। कैसेट की जो स्थिति है बहुत पुरानी है और इसमें अमिताभ बच्चन साहब आपको दिख रहे होंगे। इसके गाने भी आज हम बताएंगे आपको। सबसे पहले आप मास्टर कैसेट देख लीजिए। ये है दोस्तों हम फिल्म की master cassette H M B company पर आई थी। और इसके हम गानों की बात करें दोस्तों तो इसमें साइड ए में आप देख सकते हैं तीन गाने हैं और साइड बी में चार गाने हैं। गाने इसके बड़े ही प्यारे थे, जैसे कि jumma chumma de de, सुदेश भोसले कविता कृष्णमूर्ति की आवाज़ में। उसके बाद जो गाना है ना दूसरे नंबर का दोस्तों, अभी भी आप इसको सुनते होंगे तो दोस्तों आपका भी डांस करने का मन करता होगा। kagaj kalam dawat la, लिख दूं दिल तेरे नाम करूं, मोहम्मद अजीज़ और शोभा जोशी की आवाज़ में। उसके बाद ले ले चुम्मा ले ले, अब हम बात करेंगे साइड बी की। साइड बी में दोस्तों जो पहला गाना है वो है दोस्तों बहुत ही प्यारा, एक दूसरे से करते हैं प्यार हम। इसके बाद साइड बी में जो दूसरा गाना है जनरल साहब करो तैयारी। इसके बाद तीसरा गाना है इस प्यार को हम पहचान देंगे। इसके बाद जो चौथा गाना है वो है सनम मेरे सनम। और बहुत ही प्यारे प्यारे इसमें गाने थे। अभी आपको मैं ये कैसेट डेक में लगाऊंगा और हम थोड़े थोड़े गाने सुनेंगे। सबसे पहले ये कैसेट देख लीजिए आप, ओरिजिनल मास्टर कैसेट। इसकी विस्तृत जानकारी आगे दूंगा, आप वीडियो एंड तक देखना। उसके बाद जो हमारे पास दूसरे नंबर की audio cassette है वो कॉम्बो पैक है। आप देख सकते हैं गुनहगार के साथ में ये हम audio cassette है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बिल्कुल ओरिजिनल एच एम वी की audio cassette. उसके बाद दोस्तों हमारे पास जो तीसरी कैसेट है वो है कॉम्बो विश्वात्मा के साथ। इस कैसेट को भी आप देख सकते हैं, ये भी ओरिजिनल कैसेट है। उसके बाद दोस्तों जो हमारे पास चौथी कैसेट है ना, वो भी दोस्तों बहुत ही शानदार है और वो है रुपए दस करोड़ के साथ में हम का कॉम्बिनेशन है। ये आप देख सकते हैं एच एम बी की audio cassette है और ये आप देख भी सकते हैं। सारा आपको ओरिजिनल कैसेट दिखा रहा हूँ जो कि आपने उस ज़माने में इनसे ही कहीं ना कहीं गाना सुना होगा। अब हम बात करते हैं पांचवी, और पांचवी कैसेट है नाचे नागिन गली गली के साथ में हम, और देख सकते हैं। चलिए इस कैसेट को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हम, और इसके गाने भी लिखे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों hum Film ki audio cassette हमारे कैसेट प्लेयर में लगाते हैं और आपको एक बहुत ही प्यारा गाना सुनाते हैं जिससे आपको बहुत ही प्यारा लगेगा।
दिल क्या तू जान भी मांगे तो दे दूं, दे दूं, दे दूं ये पहला।
चलिए दोस्तों एक गाना और सुनते हैं हम, चुम्मा जुम्मा दोगे, जो कि बहुत ही प्यारा गाना है, सुदेश भोसले साहब की आवाज़ में है। और इस गाने के ऊपर भी एक बहुत ही प्यारी कहानी है। ये गाना किसी और फिल्म के लिए था, लेकिन हम आपको सुनाएंगे इस वीडियो में, आप एंड तक बने रहना। चलिए तो इस गाने को सुनते हैं पहले थोड़ी देर।
jumma chumma de de, jumma chumma de de जुम्मा।
तो चलिए दोस्तों इस फिल्म की हम कुछ जानकारी ले लेते हैं और कुछ अननोन फैक्ट जान लेते हैं। सबसे पहले तो ये फिल्म क्राइम एक्शन और ड्रामा थी। इसमें हमको नज़र आए थे अमिताभ बच्चन साहब, रजनीकांत जी, गोविंदा, किमी काटकर, दीपा साही, शिल्पा शिरोडकर, संजना, डैनी डेंजोप्पा, सुमैया वीरानी, अनुपम खेर, कादर खान, रोमेश शर्मा, अन्नू कपूर एंड दीपक सिरके। और इसके director Mukul S Anand, producer Romesh Sharma, story Ravi Kapoor, dialogues Kader Khan, music Laxmikant Pyarelal, lyric Anand Bakshi. और दोस्तों ये फिल्म रिलीज हुई थी एक फरवरी उन्नीस सौ में, लेकिन इसकी audio cassette 1990 में आ गई थी। फैक्ट नंबर वन, जो अभी आप गाना सुन रहे थे ना, चुम्मा चुम्मा वाला, वो गाना एक्चुअली में रमेश सिप्पी की फिल्म राम की सीता श्याम की गीता के लिए रिकॉर्ड किया गया था। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन और श्रीदेवी नज़र आने वाले थे और दोनों का इस फिल्म में डबल रोल होने वाला था, लेकिन कुछ कारण से ये फिल्म डिब्बा बंद हो गई और रिलीज नहीं हो पाई। फिर मुकुल आनंद ने इस गाने को अपनी फिल्म अग्निपथ में रखने के लिए रमेश सिप्पी जी से रिक्वेस्ट की और वो मान भी गए, लेकिन बाद में मुकुल आनंद ने इस गाने को अग्निपथ में नहीं रखा था क्योंकि ये गाना कहीं भी फिट नहीं बैठ रहा था, इसलिए उन्होंने ये गाना फिर हम फिल्म में रखा है ना दोस्तों, मज़ेदार जानकारी। चलिए फैक्ट नंबर दो जानते हैं। कुली फिल्म के बाद ये फिल्म अमिताभ बच्चन की उस समय की एकमात्र हिट फिल्म थी। फैक्ट नंबर तीन, इस फिल्म का म्यूजिक राइट को उस समय 30 लाख में बेचा गया था। फैक्ट नंबर चार, अमिताभ बच्चन साहब मुंबई में इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर बने हुए थे। फैक्ट नंबर पाँच, इस फिल्म में इंस्पेक्टर गिरधर के रोल के लिए पहले गुलशन ग्रोवर को साइन किया गया था, लेकिन डेट्स की कमी होने के कारण बाद में उन्होंने ये फिल्म छोड़ दिया था। उनका रोल बाद में अनुपम खेर साहब ने निभाया था। फैक्ट नंबर छः, इस फिल्म में थोड़े बदलाव कर कर इसका रीमेक तमिल में भी बनाया गया था, जिसका टाइटल बासा था और इस फिल्म में रजनीकांत लीड रोल में नजर आए थे और ये फिल्म सन उन्नीस सौ पंचानवे में रिलीज हुई थी। फैक्ट नंबर सात, किमी काटकर से पहले उनका रोल माधुरी दीक्षित को ऑफर हुआ था, लेकिन डेट्स ना होने के कारण उन्होंने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। फैक्ट नंबर आठ, मुकुल आनंद ने अमिताभ बच्चन को लेकर तीन फिल्में बनाई थी, पहली अग्निपथ, दूसरी हम और तीसरी खुदा गवाह। ये तीनों फिल्मों में अमिताभ बच्चन के अलावा डैनी डेंजोप्पा भी नजर आए थे। तो आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और hum Film की इतनी सारी audio cassette देखकर आपकी purani yaadein ताज़ा हो गई होंगी और इस फिल्म के अननोन फैक्ट भी आपको अच्छे लगे होंगे। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसके नेक्स्ट भाग, मतलब आठवें नंबर पर कौन सी कैसेट रही थी। जब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और देखते रहिए Raja Babu Naisarai यूट्यूब चैनल की पुरानी भूली बिसरी यादें। बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।
kagaj kalam dawat la, लिख दूँ दिल तेरे नाम करूँ।